Hello friends, welcome back to cool guru ki kaksha। आज के इस वीडियो में बेसिकली हम लोग baba_ji ki booti series के अंदर
Electricity के assertion and reason solve करने वाले हैं।
और जिनको पता नहीं है कि baba_ji ki booti series क्या है तो मैं उन लोगों को बता देता हूँ। baba_ji ki booti series में हम लोग जो बोर्ड 2020 एग्ज़ाम होने वाला है उसके रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रैक्टिस करते हैं। तो चलिए आज के इस खूबसूरत से लेक्चर को हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो assertion and reason based question को सोल्व करने के लिए सबसे पहले हम लोगों को समझना पड़ेगा कि assertion and reason based question क्या होते हैं। तो चलिए मैं आप लोगों को समझाता हूँ। Assertion and reason based question में हम लोगों को दो स्टेटमेंट दिया हुआ होता है। पहला स्टेटमेंट assertion का होता है और दूसरा स्टेटमेंट reason का होता है। फिर हमें चार ऑप्शन दिए जाते हैं जिसमें से हमें एक करेक्ट ऑप्शन चूज़ करना होता है। वो पहला ऑप्शन क्या है हम लोगों का? पहला ऑप्शन होता है कि जो assertion और reason वो दोनों हमारा सही है और जो reason है वो assertion वाले स्टेटमेंट को सही से एक्सप्लेन कर रहा है। और सेकेंड ऑप्शन हम लोगों का होता है कि assertion and reason statement दोनों ही हम लोगों का सही है, बट जो reason वाला स्टेटमेंट है वो assertion के स्टेटमेंट को करेक्टली एक्सप्लेन नहीं कर रहा है। और तीसरा ऑप्शन हम लोगों का होता है कि assertion तो ट्रू है बट reason फॉल्स है। और फोर्थ हम लोगों का ऑप्शन होता है assertion is false but reason is true, मतलब assertion हम लोगों का गलत है और reason सही है। चलिए अब हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की प्रैक्टिस करते हैं।
फर्स्ट क्वेश्चन का assertion स्टेटमेंट है the resistivity of conductor increase with increase the temperature. मतलब हम लोग जैसे जैसे टेम्परेचर को इंक्रीज करते हैं किसी भी कंडक्टर का रेसिस्टिविटी, जिसको हम लोग डिनोट करते हैं रो से, वो भी इंक्रीज होता चला जाता है। ये कहना है हमारे assertion स्टेटमेंट का। तो हम लोगों ने चैप्टर में पढ़ा था जो रेसिस्टिविटी होता है, जिसको हम लोग डिनोट करते हैं रो से, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है लेंथ ऑफ वायर, टेम्परेचर और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन पे। तो यहाँ पे देखिए जैसे जैसे हम लोग टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे रेसिस्टिविटी भी इंक्रीज करेगा, इसीलिए assertion स्टेटमेंट बिल्कुल ही करेक्ट है। अब हम लोग reason स्टेटमेंट देखते हैं। Reason स्टेटमेंट है resistivity is the reciprocal of conductivity, मतलब जो रेसिस्टिविटी है वो कंडक्टिविटी का रेसिप्रोकल है, उल्टा है। तो हम लोगों ने चैप्टर में यह भी पढ़ रखा है resistivity is equal to one by conductivity, जिसमें हम लोग रेसिस्टिविटी को डिनोट करते थे रो से और कंडक्टिविटी को डिनोट करते थे सिग्मा से।
तो आप लोग यहाँ पे से देखिए, जब हम लोग रेसिस्टिविटी को इंक्रीज करेंगे तो कंडक्टिविटी डिक्रीज होगा, या जब हम लोग कंडक्टिविटी को इंक्रीज करेंगे तो रेसिस्टिविटी डिक्रीज होगा। आप इसको थ्योरेटिकली भी सोच सकते हैं। अगर किस सपोज करें मैंने एक यहाँ पे मटेरियल ले लिया, वायर ले लिया, अगर उसका रेसिस्टिविटी मतलब रोकने का क्षमता रेसिस्टेंस कम होगा तभी तो वो ज़्यादा electricity अपने आप से कंडक्ट कर पाएगा। तो इस केस में क्या हो जाएगा, कंडक्टिविटी इंक्रीज कर जाएगा। लेकिन अगर मैं इसे अपोजिट मैनर में सोचूं कि अगर मैं इसका रेसिस्टेंस बहुत ज़्यादा बढ़ा दूं, मतलब रेसिस्टिविटी बहुत ज़्यादा बढ़ा दूं, मतलब वो करंट को रोक देगा अपने आप से, तो ज़्यादा अच्छा से कंडक्ट नहीं कर पाएगा, इसीलिए इसका कंडक्टिविटी कम हो जाएगा। यह सिचुएशन होता है हम लोग का बैड कंडक्टर का, और रेसिस्टेंस कम और कंडक्टिविटी ज़्यादा होता है हमारे गुड कंडक्टर का। इसीलिए हमारा रीज़न स्टेटमेंट भी करेक्ट है। बट यहाँ देखिए रीज़न जो है वो assertion को करेक्टली एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा है, इसीलिए हम लोग का करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी। ऑप्शन बी में क्या होता है, both assertion and reason are correct statement but reason is not the correct explanation of assertion. Second question का assertion स्टेटमेंट है, two resistance having value R each their equivalent resistance is R by two. मतलब ये हम लोगों से बोल रहा है, हम लोग को दो रेसिस्टेंस दिया हुआ है R one and R two, और दोनों का ही वैल्यू हमें दिया हुआ है आर, और जो इसका इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस आ रहा है आर इक्विवेलेंट वो है हमारा आर बाई टू। तो चलिए हम लोग फाइंड करते हैं। अगर हम लोग रेसिस्टेंस को सीरीज़ में अरेंज करेंगे तो हमारा फॉर्मूला होता है R one plus R two. तो आर वन का वैल्यू क्या दिया हुआ है आर, और are to का वैल्यू क्या दिया हुआ है आर। तो रेसिस्टेंस इन सीरीज़ कितना आ जाएगा हम लोग का टू आर। तो इससे हम लोग को यह समझ में आ रहा है कि जो हमारा रेजिस्टेंस दिया हुआ है वो सीरीज़ में कनेक्टेड नहीं है। अब हम लोग पैरेलल में कनेक्ट करके देखते हैं। अब हम लोग सेम रेसिस्टेंस को पैरेलल में कनेक्ट करके देखते हैं। तो पैरेलल का फॉर्मूला क्या होता है, one by R one plus one by R two. तो one by resistance in parallel is equal to one by R one का वैल्यू हमें दिया हुआ है आर, और are to का भी वैल्यू हमें दिया हुआ है आर। तो one by resistance in parallel is equal to R R का एलसीएम हो जाएगा R and one plus one two. तो रेसिस्टेंस इन पैरेलल हो जाएगा हमारा आर बाई टू। तो इससे हम लोग को यह समझ में आ रहा है जो रेसिस्टेंस दिया हुआ है वो एक्चुअली किसमें कनेक्टेड है, पैरेलल में कनेक्टेड है।
तो assertion स्टेटमेंट हमारा करेक्ट है। अब हम लोग रीज़न देखते हैं। रीज़न स्टेटमेंट है given resistance is connected in parallel. हाँ, हम लोगों ने ये प्रूव किया कि जो हमें रेसिस्टेंस दिया हुआ है R one and R two वो किसमें कनेक्टेड है, पैरेलल में, तभी तो हमारा आंसर क्या आ रहा है आर बाई टू। अगर ये सीरीज में कनेक्टेड होते तो हमारा आंसर क्या आता, टू आर। इसीलिए यहाँ कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन ए। ऑप्शन ए हमारा क्या था, both assertion and reason are true and reason is the correct explanation of assertion. Third question का assertion स्टेटमेंट है a fuse wire has high resistance but low melting point. जब जो फ्यूज होते हैं जो कि हम सभी के घर में लगाए जाते हैं उसका रेसिस्टेंस बहुत ज़्यादा होता है बट उसका जो मेल्टिंग पॉइंट होता है वो बहुत ही कम होता है। रेसिस्टेंस हाई होने के कारण क्या होगा, रेसिस्टेंस हाई होने के कारण वो अपने आप से कम करंट पास होने देगा, मतलब इसका कंडक्टिविटी जो है वो कम होगा। और मेल्टिंग पॉइंट कम होने के कारण वो जब भी उसमें से हाई वोल्टेज का करंट पास होगा वो ब्रेक हो जाएगा, वो टूट जाएगा। तो ये हम लोग अपने डे टू डे लाइफ में ज़रूर ऑब्जर्व करते हैं कि कभी-कभी अचानक हमारे घर का लाइट चला जाता है बट जो हमारे पड़ोसी हैं शर्मा अंकल, उनके घर का लाइट रहता है, तो हम लोग क्या बोलते हैं, देखो देखो फ्यूज़ उड़ गया होगा। फ्यूज़ उड़ जाने का मतलब क्या है कि वो जो फ्यूज़ का वायर हम लोगों ने लगाया था उसका मेल्टिंग पॉइंट कम होने के कारण वो ब्रेक हो गया। अगर ये वायर हम लोग फ्यूज़ यूज़ नहीं करते तो हमारे जितने भी डिवाइसेस हैं जो कि electricity से रन हो रहे हैं वो ख़राब हो सकते थे या वो उड़ सकते थे। तो assertion स्टेटमेंट हम लोगों का करेक्ट है कि जो फ्यूज है उसका रेसिस्टेंस ज़्यादा होता है और मेल्टिंग पॉइंट कम होता है, तभी तो वो ब्रेक कर जाता है। अब हमारा रीज़न देखते हैं हम। रीज़न स्टेटमेंट है fuse wire will melt and break the circuit. Reason statement भी बिल्कुल करेक्ट है कि जैसे ही फ्यूज में से हाई वोल्ट का करंट पास होता है जो वायर रहता है वो मेल्ट कर जाता है और सर्किट को ब्रेक कर देता है, आगे फिर करंट नहीं पहुंच पाता है, जिससे हमारे सारे डिवाइस बच जाते हैं। तो इसमें हमारा कौन सा करेक्ट ऑप्शन होगा, करेक्ट ऑप्शन हमारा होगा ऑप्शन ए। तो ऑप्शन ए हमारा क्या है, both assertion and reason are true and reason is correct explanation of assertion. Fourth question का assertion स्टेटमेंट है bending of wire does not affect electrical resistance. मतलब जब हम लोग कोई स्ट्रेट वायर को बेंड करते हैं तो बेंडिंग के कारण उसके इलेक्ट्रिकल रेसिस्टेंस में कोई भी फर्क नहीं पड़ता है, वो कांस्टेंट रहता है। तो हम लोग सबसे पहले रेसिस्टेंस का फॉर्मूला लिखते हैं। रेसिस्टेंस का फॉर्मूला हम लोगों ने पढ़ा है, resistance is equal to rho L A.
जिसमें रो होता है हमारा रेसिस्टिविटी, लेंथ एल होता है length of wire and A होता है एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन। तो आप लोग मुझे बताइए, ये जो स्ट्रेट है वही वायर को जब मैं बेंड करूँगा तो लेंथ में तो कोई भी डिफरेंस नहीं आएगा, लेंथ दोनों का सेम होगा। और ना मैंने इसको हैमर से बीट किया है, मैंने बस इस वायर को सिंपली उठा के बेंड किया है, तो इसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन में भी कोई चेंजेस नहीं आएगा, तो ये दोनों कांस्टेंट रहेंगे। और हम लोगों ने पढ़ा है कि जो ये रेसिस्टिविटी होता है वो किस पे डिपेंड करता है, नेचर ऑफ मटेरियल पे डिपेंड करता है। ये जो रेसिस्टिविटी है वो शेप एंड साइज में डिपेंड नहीं करता है। तो चाहे हम लोग इसे बेंड करें चाहे कुछ भी करें, इसका कोई भी शेप बना ले, रेसिस्टिविटी जो है वो उस पर डिपेंड नहीं करता है, रेसिस्टेंट को नहीं बढ़ाएगा, ये सिर्फ डिपेंड करता है नेचर ऑफ मटेरियल पे। तो इससे हम लोग को ये पता चल रहा है कि जो रेसिस्टेंस है वो क्या रहेगा, कांस्टेंट ही रहेगा, रेसिस्टेंस में कोई भी चेंजेस नहीं आएंगे, क्योंकि लेंथ भी सेम है, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन भी सेम है और रेसिस्टेंस भी, रेसिस्टेंस में भी कोई भी चेंजेस नहीं आ रहे हैं। तो हमारा assertion स्टेटमेंट करेक्ट है। अब हम लोग रीज़न देखते हैं। रीज़न स्टेटमेंट है resistance of wire is proportional to resistivity of material. ये हम लोगों से बोल रहा है जो रेसिस्टेंस है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है रेसिस्टिविटी ऑफ मटेरियल। तो हम लोग फॉर्मूला पढ़ा रो एल ए, जिसमें ये रो क्या है, रेसिस्टिविटी। तो आप लोग यहाँ देखिए जो आर है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है रेसिस्टिविटी, इसीलिए हमारा रीजन स्टेटमेंट भी करेक्ट है। इसका करेक्ट ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी। ऑप्शन बी क्या है, assertion, both assertion and reason are true but reason is not the correct explanation of assertion. ये जो रीजन स्टेटमेंट है वो assertion को करेक्टली एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा है, बस ये बोल रहा है कि रेसिस्टेंस जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है रेसिस्टिविटी का। अगर हमारा रीजन स्टेटमेंट ये होता कि जो रेसिस्टिविटी है वो शेप एंड साइज पे डिपेंड नहीं करता है, तो ये जो रीज़न है वो assertion को करेक्टली एक्सप्लेन करता, तब हमारा ऑप्शन ए करेक्ट होता। फिफ्थ क्वेश्चन का assertion स्टेटमेंट है ammeter is use to measure the current, मतलब जो एमीटर होता है उससे हम लोग करंट को मेजर करते हैं, तो assertion स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। अब हम लोग रीजन स्टेटमेंट देखते हैं। रीजन है कि it is connected in series in the circuit, मतलब जो एमीटर होता है वो सर्किट में सीरीज कॉम्बिनेशन से कनेक्टेड होता है। रीजन भी हमारा बिल्कुल करेक्ट है।
और ये जो रीज़न है वो हमारे assertion को करेक्टली एक्सप्लेन कर रहा है, इसीलिए हमारा कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन ए। ऑप्शन ए क्या था, both assertion and reason are true and reason is correct explanation of assertion. यहीं पे मैं आप लोगों को एक दूसरा सवाल करा देता हूँ जो कि वोल्ट मीटर से रिलेटेड है। हमेशा याद रखिए कि जो एमीटर है वो करंट को मेज़र करने के लिए यूज़ होता है और ये हमेशा सीरीज़ में कनेक्टेड होता है, बट जो वोल्ट मीटर होता है वो पोटेंशियल डिफरेंस को मेज़र करता है और वो हमेशा पैरेलल में कनेक्ट होता है। सिक्स्थ क्वेश्चन का assertion स्टेटमेंट है, a wire of resistance R, एक वायर है जिसका रेसिस्टेंस है R, is compressed to half of its original length. Suppose करिए इसका लेंथ है एल, तो इसको कंप्रेस करके दोनों साइड से दबा के इसका लेंथ कितना कर दिया गया, लेंथ हो गया इसका L by two, and its new resistance is found to be R by four. इसका जो न्यू रेसिस्टेंस मिला वो हम लोग को कितना मिला, आर बाई फोर। तो इस तरह का क्वेश्चन को हम लोग कैसे करते हैं, इस तरह का क्वेश्चन को सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि कंप्रेस हो रहा है, कंप्रेस हो रहा है तो उसका लेंथ हाफ हो जाएगा। फिर हम लोग देखते हैं कि शेप तो चेंज, लेकिन जो इसका वॉल्यूम है वो इनिशियली और फाइनली दोनों सेम रहेगा, तो हम लोग फिर वॉल्यूम को इक्वेट करके इसका आंसर निकालते हैं। लेकिन आप लोगों को assertion and reason या वन मार्क्स में इतना लंबा प्रोसेस नहीं करना है। जब भी आप लोगों को एमसीक्यू या assertion and reason type question में इस तरह का क्वेश्चन दिखे तो आप लोग एक सिंपल फार्मूला यूज़ कर सकते हैं। वो फार्मूला है new resistance R dash is equal to N square by R, जिसमें आर डैश होता है न्यू रेसिस्टेंस, एन होता है कि कितना टाइम वो कंप्रेस हुआ या स्ट्रेस्ड हुआ, और जो आर है वो कितना रेसिस्टेंस दिया हुआ है वो होता है। तो चलिए इस फॉर्मूला में हम लोग वैल्यू पुट करते हैं। R dash is equal to N square, कितने बार ये कंप्रेस्ड हुआ, कितना कंप्रेस्ड हुआ, तो यहाँ बोल रहा है half of its original length, तो ये हो जाएगा half whole square into R. तो R dash is equal to one का स्क्वायर वन एंड टू का square four R, R dash is equal to R by four. Directly आप लोग आंसर ला सकते हैं। तो हमारा assertion स्टेटमेंट करेक्ट है। अब हम लोग रीज़न देखते हैं। रीज़न स्टेटमेंट है the direction of flow of electron is always in the direction of flow of current. नहीं, ये तो गलत है। क्यों? क्योंकि हम लोग को पता है, सपोज करिए ये कंडक्टर है, जब इसको हम लोग सर्किट से कनेक्ट करते हैं
सपोज कि इधर पॉजिटिव इधर नेगेटिव, तो करंट तो इस तरह से बह रहा है पॉजिटिव टू नेगेटिव, बट जो इलेक्ट्रॉन का डायरेक्शन होता है वो होता है नेगेटिव टू पॉजिटिव। इसीलिए करंट और इलेक्ट्रॉन एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में फ्लो करते हैं। तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? Option C, assertion is true but reason is false. Seven question का assertion स्टेटमेंट है, electrical appliances with metallic body have three connecting pin whereas on electric bulb has two pin connection. मतलब जो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस होते हैं जो कि मेटालिक बॉडी का होते हैं, जैसे हमारे आयरन वगैरह, उसमें हम लोग को थ्री पिन कनेक्शन मिलता है, बट जो हमारा इलेक्ट्रिक बल्ब होता है उसमें सिर्फ हमें टू पिन कनेक्शन मिलता है। हाँ, ऐसा ही होता है, हम लोगों ने अपने डे टू डे लाइफ में ऑब्जर्व किया है। तो हमारा assertion स्टेटमेंट करेक्ट है। अब हम लोग रीज़न देखते हैं कि आखिर ये क्या रीज़न दे रहा है। तो रीज़न स्टेटमेंट है three pin connection reduce heating of connecting wire. नहीं, ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं है। अब आप ही बताइए, जब हम लोग दो पिन वायर से कनेक्ट करेंगे और थ्री पिन वायर से कनेक्ट करेंगे तो जो इसका वायर वो हीट तो उतना ही होगा, क्योंकि वो एनर्जी उतना ही एब्जॉर्ब कर रहा है, ठीक है, एनर्जी उसको उतना ही एनर्जी चाहिए अभी भी ग्लो होने के लिए। तो इसका करेक्ट रीज़न क्या होता है? इसका करेक्ट रीज़न ये होता है कि जो हमारा थर्ड पिन होता है वो हम लोग यूज़ कर, करते हैं अर्थिंग के लिए। अब अर्थिंग करना क्यों ज़रूरी है? अर्थिंग हम लोग इसीलिए करते हैं क्योंकि हम लोग सेफ्टी प्रिकॉशन ले सके और जो पीपल है उसको इलेक्ट्रिकल शॉक से बचाया जा सके, क्योंकि जब इसमें एक्स्ट्रा चार्ज फ्लो हो जाता है तो ये जो थर्ड पिन रहता है वो डायरेक्टली इसको अर्थ की ओर भेज देता है कि अर्थ भैया अब आप ही संभालिए, मेरे से नहीं होगा। तो फिर से मैं आप लोगों को बता देता हूँ, जो ये थ्री पिन होता है वो हम लोग अर्थिंग का होता है। ये हम लोग सेफ्टी प्रिकॉशन के तौर पे लेते हैं क्योंकि जो पीपल है उसको इलेक्ट्रिक शॉक से बचाया जा सके, क्योंकि जो मेटालिक बॉडी होते हैं उसमें जब कभी एक्स्ट्रा चार्ज फ्लो हो जाता है तो ये जो थर्ड पिन रहता है वो एक्स्ट्रा चार्ज को डायरेक्ट अर्थ के नीचे भेज देता है, जिसे इलेक्ट्रिकल शॉक से बचा जा सकता है। हमारा रीजन स्टेटमेंट इसमें करेक्ट है। तो इसमें हमारा कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? ऑप्शन
C. Option C क्या है? Assertion is true but reason is false. I hope आप लोगों को electricity चैप्टर के assertion and reason type question समझ में आ गए होंगे और ये भी समझ में आ गया होगा कि हम लोगों को assertion reason type question को किस तरह से टैकल करना है। और अगर फिर भी आप लोगों को किसी भी क्वेश्चन में डाउट है तो आप लोग मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। So thanks for watching and please like, share and do subscribe to my channel.